अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं Khan Nazmi Sharif. Welcome to my channel FH2 classes. MAHA TAIT के पेपर सॉल्यूशन की जो सीरीज़ हम लोग कर रहे हैं तो उसका पार्ट टू का ये 161 क्वेश्चन है। 160 क्वेश्चन हम लोगों ने ऑलरेडी देख चुके हैं। अब टाइम वेस्ट ना करते हुए हम लोग 161 क्वेश्चन को देख लेते हैं। देखिए, ये जो सवाल है, ये जो इन्फॉर्मेशन है, इस इन्फॉर्मेशन पर आपको ऊपर भी तीन से चार सवाल देखने को मिले हैं। तो जैसे कि मैंने आपको बताई हूँ कि एक अच्छी सी जगह पर आपको ये नंबर्स को अरेंज करके रख देना है कि पहला कौन सा नंबर आएगा, दूसरा कौन सा आएगा, तीसरा कौन सा आएगा, इस तरह से आपको अरेंजमेंट करके रखना है क्योंकि एक ही इन्फॉर्मेशन के ऊपर चार से पाँच क्वेश्चन पूछे जाते हैं। यानी अगर ये अरेंजमेंट आपने अच्छे से कर दिए तो आपके यहाँ पर पाँच मार्क्स फिक्स हो जाएंगे और अगर आपने ज़रा सी भी भूल कर दी तो आपके पाँचों के पाँचों मार्क्स जा सकते हैं। ओके, तो यहाँ पर देखिए ये जो नॉर्मल जो फेमस स्टोरीज़ होती हैं उन्हीं के सेंटेंस दिए गए हैं, उन्हीं को यहाँ पर क्या करना है, हमको रीअरेंज करना है। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर क्या सवाल है, पहले हम डायरेक्टली सवाल करेंगे क्योंकि हमने ये अरेंजमेंट ऑलरेडी कर दिए हैं। हमारे पास अगर पेपर आप सॉल्व कर रहे हैं तो ये हमारे पास मौजूद है, लिख कर हमने रख दिए हैं। तो हम क्या करेंगे, पूरे सवाल में टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, हम सिर्फ ये देखेंगे कि which of the following should be the fourth sentence after rearrangement, यानी दोबारा तरतीब देने के बाद कौन सा जुमला यहाँ पर चौथा जुमला होगा। ओके, अब यहाँ पर देखिए हम लोग अगर इसको तरतीब दें तो मैं वापस से आपको देकर बता रही हूँ, जो वीडियो पहली बार देख रहे हैं ये उनके लिए है। ओके, अब यहाँ पर क्या है, जो चार जुमले हैं ये शेर और चूहे की कहानी है। तो यहाँ पर देखिए शेर को अपनी ताकत पर गुरूर था, ये सबसे पहले आ जाएगा आर, उसको चूहों की कमज़ोरी से नफरत थी, ये दूसरा आ जाएगा टी, बराबर। इसको जाल में फंसाया गया, ये नंबर तीन पर आ जाएगा। वो जाल से भाग नहीं सकता था, एस, ये नंबर चार पे आ जाएगा। और उसको चूहों की सरगर्मी से आज़ाद किया गया, ये पी पाँच पे आ जाएगा। तो इस सवाल में क्या पूछा है, चौथा कौन सा आएगा, तो चौथा कौन सा है यहाँ पर एस है, यानी ऑप्शन नंबर ए जो होगा इसका करेक्ट आंसर होगा। ओके, ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर है। तो इस तरह से आपको क्या करना है, इसको अच्छी जगह से रीअरेंज करना है। जो रफ पेज आपको दिया जाता है वहाँ पर इसको रीअरेंज करके रखना है ताकि आपको क्या हो जाए, आसानी हो जाए आगे के सवालात आप सॉल्व करने में आपका यहाँ पर टाइम बच जाएगा। विद इन अ सेकेंड आप क्या करेंगे, आपके आंसर तक पहुँच जाएंगे। अब 162 है, out of the given options choose the one which is the correct indirect speech of the sentence given below. The doctor said the patient died in the night. अब यहाँ पर हमको क्या करना है, डायरेक्ट इनडायरेक्ट स्पीच ये दी गई है तो हमको ये देखना है कि डायरेक्ट इनडायरेक्ट स्पीच में हमको किस तरह से इसको सही जवाब आएगा अगर हम इसको कन्वर्ट करेंगे तो। तो द डॉक्टर सेड, अब देखिए यहाँ पर डायरेक्ट इनडायरेक्ट स्पीच में जो रिपोर्टिंग स्पीच है, रिपोर्टिंग स्पीच यानी क्या, जो कहने वाला है उसका टेंस यहाँ पर चेंज नहीं होता है।
ओके, अगर सामने वाला, अगर सुनने वाला मौजूद नहीं है तो अब डॉक्टर के सामने सुनने वाला मौजूद है क्या? नहीं। अगर होता तो हम सैड का वहाँ पर टोल्ड कर देते, लेकिन डॉक्टर के सामने यहाँ पर लिसनर मौजूद नहीं है। ओके, तो हम क्या करेंगे, the doctor said as it is रहेगा। तो देखिए एक ही जगह पर नज़र आ रहा है। अगर आपको ये रूल पता है तो देखिए कितने जल्दी हम आंसर तक पहुँच गए। बाकी हमको चेक करना पड़ा क्या? नहीं, क्योंकि ए में सेज है, बी में भी सेज है, सी में भी सेज है, तो सेज तो नहीं आ सकता। क्यों? क्योंकि रिपोर्टिंग स्पीच यानी जो कहने वाला है उसका टेंस यहाँ पर चेंज नहीं होता है। अगर सामने लिसनर मौजूद है तो सिर्फ सैड का टोल्ड आ जाता है। इंशाअल्लाह ताला हम लोग इंग्लिश ग्रामर को भी कवर करने की कोशिश करेंगे। तब यहाँ पर the doctor said that the patient, अब देखिए दैट द पेशेंट डाइड, अब यहाँ पर क्या करना है हमको, यहाँ पर हम चेंज कर देंगे टेंस को। यहाँ पर हैड डाइड, क्योंकि यहाँ पर पास्ट टेंस का इस्तेमाल किया गया है तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, पास्ट परफेक्ट टेंस का इस्तेमाल करेंगे इन द नाइट. तो देखिए यहाँ पर आपको पूरा सेंटेंस पढ़ने की भी ज़रूरत नहीं पड़ी और द डॉक्टर सैड आप यहाँ तक ही पहुँच पहुँच गए तो आपको समझ में आ गया कि यही आपका करेक्ट आंसर है। ओके, रीजनिंग का क्वेश्चन है 163, complete the series by choosing right figure from the given. अब यहाँ पर हमको क्या करना है, सीरीज़ को कंप्लीट करना है। ओके, तो सीरीज़ किस तरह से कंप्लीट हो रही है, देखिए पहले इस तरह से हैं, फिर एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में गए हैं, फिर इस तरह से, उसके बाद अगली स्टेप इस तरह से की गई है, बराबर। अब यहाँ पर अगला क्या किया गया है, इसको यहाँ पर इस तरह से किया गया है, बराबर। तो जाहिर सी बात है नेक्स्ट स्टेप कैसे की गई, नेक्स्ट स्टेप क्या आएगी, यहाँ पर इस तरह से इसको पैक किया जा सकता है। या तो हम अगर इस तरह भी देखें, लेकिन यहाँ पर हमको तो ऐसे ही पैटर्न नज़र आ रहा है, इस तरह, इस तरह, इस तरह। ओके, फिर उसके बाद क्या किया गया, यहाँ पर इस तरह से। तो अब इसको हम क्या करेंगे, यहाँ पर पैक कर देंगे। तो ऑप्शन नंबर डी जो होगा इसका करेक्ट आंसर होगा, बराबर। ऑप्शन नंबर डी क्या होगा, इसका करेक्ट आंसर होगा। ऐसा फिगर तो कहीं भी नज़र नहीं आ रहा है यहाँ पर। ओके, अब कंप्लीट अगर करेंगे यही वाला फिगर इसको मैं यहाँ पर वापस से ऐड कर दूंगी तो ये फिगर कंप्लीट होगा कि नहीं, सिर्फ एक ही तो लाइन की कमी है यहाँ पर। तो वो एक लाइन की कमी हमको कहाँ पर नज़र आ रही है, इधर, मतलब ये कंप्लीट फिगर इसका होगा। ऑलरेडी यहाँ की लाइन गिवन है और यहाँ पर लाइन गिवन नहीं है, तो ये भी इसका इनकम कंप्लीट फिगर नहीं हो सकता। इस तरह से आप एलिमिनेशन, एलिमिनेशन मेथड से भी कर सकते हैं या डायरेक्टली आप फिगर को ड्रॉ करके भी देख सकते हैं। ओके।
वन सिक्सटी फोर है, नामांकित या शब्दांचा विरुद्धार्थी शब्द कोणता? अब नामांकित या शब्द, इस शब्द का विरुद्धार्थी शब्द कौन सा है? कुख्याते। अब यहाँ पर आपको क्या करना है, मराठी के जो विरुद्धार्थी समानार्थी शब्द हैं, जो कहावतें हैं, म्हणी है, या फिर जो मेल फीमेल होता है, वो ये सब चीज़ें आपको क्या करनी है, याद करनी है आपको। आपको ये पढ़ना ही पड़ेगा। ये मेमोरी से रिलेटेड क्वेश्चन है। ओके, ये आपको पढ़ना होगा, तब आपको जाकर मराठी के जो विरुद्धार्थी समानार्थी शब्द हैं उसके आंसर आप लोग दे पाएंगे। अब ये वेन डायग्राम से रिलेटेड क्वेश्चन है। देखिए सवाल क्या है, अब सवाल हमको डायरेक्टली देखना है, ये सवाल पूरा रीड करने की आपको ज़रूरत नहीं है, टाइम वेस्ट होगा। सिर्फ हमको ये देखना है कि नीचे जो ऑप्शन दिए गए हैं उनमें से कौन सा फिगर सही इनका आंसर बताता है, किस इसको फिगर के ज़रिए किस तरह से रिप्रेजेंट किया जा सकता है। तो यहाँ पर देखिए क्या है, हमको डायरेक्टली हमारे ऑप्शन को देखना है और जो मेन सवाल है उसको देखना है। ये इतना बड़ा अगर आप रीड करते बैठेंगे तो आपका क्या हो जाएगा, इससे टाइम वेस्ट हो जाएगा। आपको पता है कि ऊपर क्या इंस्ट्रक्शन दी गई है, हमें पता है, तो सिर्फ हमें क्या करना है, मेन जो है वहाँ पे हमको जाना है, क्योंकि एग्ज़ाम में टाइम बहुत ही कम होता है, उसी हिसाब से हमको हमारी स्पीड बरकरार रखनी है। तो यहाँ पे देखिए क्या है, रिंग है, ऑर्नामेंट्स है और डायमंड रिंग है। तो देखिए रिंग और डायमंड रिंग दोनों भी क्या होते हैं, ऑर्नामेंट्स होते हैं, यानी जेवरात होते हैं। अंगूठियाँ और हीरे की अंगूठियाँ दोनों भी क्या है, जेवरात की ही किस्में हैं। तो यहाँ पर इसको ऑप्शन नंबर ई जो होगा वो करेक्ट आंसर होगा। तो देखिए यहाँ पर ऑप्शन नंबर ई ऑप्शन में कहीं भी नहीं दिया गया है, तो अब देखिए हम यहाँ पर इसको इस तरह से भी कर सकते हैं। देखिए पहले ये हो गया जेवरात, जेवरात में हो गया अंगूठी। अब अंगूठियों में भी अलग अलग टाइप के होते हैं, कोई हीरो की होती है, कोई चांदी की होती है, कोई सोने की होती है। ओके, तो यहाँ पर अब ये हो गया फर्स्ट वाला जो सर्कल हो गया वो जेवरात का हो गया, उसके बाद अंगूठियों का सेकंड वाला और थर्ड वाला इसमें इसमें ही आता है हीरे की अंगूठियाँ। यानी जितने भी टाइप की अंगूठियाँ हैं वो अंगूठियों के ही कॉलम में आएंगे और जितने भी टाइप की अंगूठियाँ हैं वो सब जेवरात में ही आएंगे। तो इस तरह से इसका जो होगा ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर होगा। सबसे पहले आपको ऑप्शन भी चेक करना है। ओके, अगर ऑप्शन में ई दिया होता तो ई भी हम लोग लगा सकते थे, क्योंकि ये जेवरात जेवरात हो गया। अब जेवरात में अंगूठियाँ और हीरे की अंगूठियाँ दोनों भी जेवरात में ही आ जाती है, लेकिन अंगूठियाँ और हीरे की अंगूठियाँ में आपस में ताल्लुक है, दोनों भी इंडिपेंडेंट नहीं है। इसके लिए हम ऑप्शन नंबर ई यहाँ पर नहीं ले सकते, क्योंकि ये क्या हो जाता है, इनका मतलब ये दोनों भी इंडिपेंडेंट है, दोनों में कोई भी ताल्लुक नहीं है। लेकिन जबकि रिंग और डायमंड रिंग के अंदर ताल्लुक है। ओके, यहाँ पर अगर अंगूठियों की जगह कोई और आ जाता, बालियाँ आ जाता, जैसे इयर रिंग्स वगैरह आ जाता, तो हम इस तरह से ये वाले फिगर को सिलेक्ट कर सकते थे। लेकिन यहाँ पर क्या दिया गया है, हमको यहाँ पर दिया गया है अंगूठियाँ दो बार, मतलब दोनों के अंदर कनेक्शन है, दोनों भी एक दूसरे से ताल्लुक़ रखती है, तो इसलिए हमारा ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट जवाब होगा। बड़े वाला सर्कल जेवरात का, उसके सेंटर वाला सर्कल अंगूठियों का, और लास्ट वाला हो जाएगा हीरे की अंगूठियाँ। क्वेश्चन नंबर 166 यहाँ पर मैथमेटिकल रीजनिंग का है, जो कि हम मैथमेटिकल रीजनिंग की जो सीरीज़ कर रहे हैं उसमें इसको कवर कर लेंगे। 167 है। अब ये वाला जो है ये इजी क्वेश्चन है मैथ्स का। अब यहाँ पर क्या करना है आपको, तो ये क्वेश्चन में सिर्फ आपको उन्नीस ज़रब उन्नीस करना है और इक्यासी ज़रब इक्यासी करना है, और जो भी हासिल जवाब आएगा उनकी जमा कर देनी है। यहाँ पर आपको बहुत ही आसान सवाल है, तो इसका जो जवाब आ जाएगा वो आ जाएगा छः हज़ार नौ सौ बाईस। ओके, अब यहाँ पर देखिए ये सीटिंग अरेंजमेंट से रिलेटेड क्वेश्चन है। अब देखिए ये सवाल का फिगर कुछ इस तरह से मैंने ड्रॉ की हूँ। यहाँ पर देखिए क्या सवाल है कि स्टडी द फॉलोइंग इन्फॉर्मेशन। अब यहाँ पर हमको पता है इस तरह का सवाल हमने पहले भी ऊपर पढ़ चुके हैं, तो आपको ये भी फिगर एक जगह आपको ड्रॉ करके रखना है। देखिए यहाँ पर लिखा है कि ये आठ फ्रेंड्स है। अब यहाँ पर कंडीशन लिखी है कि ए सी, डी जी, एच ई और एफ बी एक दूसरे के पड़ोसी हैं। तो देखिए ये ए सी, देखिए यहाँ पर सी है, ये ए सी पड़ोसी हो गए बराबर एक दूसरे के, और क्या है डी जी, डी जी एक दूसरे के पड़ोसी हो गए। यहाँ पर एच ई, तो देखिए एच ई एक दूसरे के पड़ोसी हो गए, और एफ बी, ये एफ बी एक दूसरे के पड़ोसी हो गए। लेकिन नीचे क्या है, A is also seated adjacent to H, यानी ए जो है वो एच का भी पड़ोसी है, तो हमने उस हिसाब से ए और एच को अरेंज किए। और B is second to the right of H, और जो बी है वो एच के राइट में अगर हम जाए तो सेकेंड नंबर पर आता है। तो इस तरह से ये फिगर ड्रॉ हो गया। अब सवाल पर फोकस करेंगे, who is second to the left of A. अब ए का लेफ्ट, अगर ए का लेफ्ट हमको देखना है, ओके, अब इनके जो फेस है वो इस डायरेक्शन में है, उनके फेस किधर है, सर्कल की तरफ इनके फेस हैं। ओके, इस तरह से वो सर्कल की तरफ फेस करके बैठे हुए हैं। अगर सर्कल की तरफ उनका फेस है तो इस तरह के एरो के हिसाब से अगर हम जाएँ, आपको एरो का निशान इस तरह से यहाँ पर लगाना है, तो इस तरह के एरो के हिसाब से अगर हम जाएँ तो ये कैसा हो रहा है। अब ये एरो को देखिए आप और ये एरो को देखिए आप, यहाँ पर अगर मैं ये एरो बनाती हूँ तो ये एरो का ये क्या हो जाएगा, मेरा राइट हो जाएगा, ये मेरा लेफ्ट हो जाएगा। ये एरो हमको कैसा नज़र आ रहा है, टिल्टेड यानी घुमा हुआ नज़र आ रहा है। तो इस एरो का राइट और लेफ्ट कैसा हो जाएगा, उल्टा हो जाएगा, बराबर। यानी यहाँ पर कैसे करेंगे हम लोग, ये इसका लेफ्ट हो जाएगा, ये इसका राइट हो जाएगा ए का। अब क्या पूछा कि लेफ्ट ऑफ सेकंड क्या आएगा, ए से, यानी ए के लेफ्ट में अगर हम जाते हैं सेकंड नंबर पे क्या आ रहा है यहाँ पर, जी या डी। अब ये जी और डी की पोजीशन चेंज हो सकती है, डी जी के लिए कोई ख़ास उन्होंने रूल नहीं दिया है, तो हमको सिर्फ एडजेसेंट लिखना है उनको। तो यहाँ पर जी की जगह पर डी और डी की जगह पर जी भी आ सकता है। ओके, तो यहाँ पर अभी हम हमने जो अरेंज किया उसके हिसाब से ए के लेफ्ट में सेकंड नंबर पर क्या आ रहा है, जी आ रहा है या डी भी आ सकता है, तो हमको चेक करना है। देखिए बराबर कैन नॉट बी डिटरमाइंड। क्यों कैन नॉट बी डिटरमाइंड? अगर उन्होंने ऑप्शन के अंदर डी या जी में से कोई एक दिए होते तो हम फ़ौरन लगा लेते कि डी आएगा या जी आएगा, क्योंकि दोनों की जगह चेंज कर सकते हैं हम। उन लोगों ने सिर्फ डी और जी को सवाल के अंदर एडजेसेंट बताया है। देखिए जैसे कि यहाँ पर अगर हम देखेंगे तो ये वाली लाइन अगर हम देखते तो यहाँ पर तो उन्होंने बता दिया कि कौन किसका पड़ोसी है, लेकिन ये जो नीचे की लाइन है यहाँ पर उन्होंने स्पेसिफाई भी किया है, उसको डिटेल में बताया है कि ए जो है वो एच के भी पड़ोस में आएगा। ए कैसा आएगा, देखिए एच के भी पड़ोस में आएगा। मैं आपको इसको चाहे तो ड्रॉ करके समझाती हूँ। देखिए इस तरह से ये फिगर बना हुआ है। अब यहाँ पर ए और सी कहा गया है, बराबर। तो सपोज़ हमने यहाँ पर ए लिए और हमको क्या कहा गया है, ए और सी एक दूसरे के पड़ोसी है, बराबर। अब ए जो है, A is also adjacent to H, यानी ए के इधर साइड में एच आ जाएगा क्योंकि ये भी दोनों पड़ोसी, लेकिन एच के फ़ौरन बाजू में क्या चाहिए हमको, ई चाहिए, यहाँ पर ई आ गया। अब अगली कंडीशन देखिए, B is second to the right of H. अब एच के अगर हम राइट में जाते हैं तो एच का राइट ये साइड में हो जाता है, तो उससे सेकेंड नंबर पे क्या है, बी है, यानी बी यहाँ पर मौजूद है। लेकिन बी की जोड़ी किसके साथ बनी है, एफ की, यानी एफ इधर आ जाएगा। ओके, अब उसके बाद क्या बच गया, डी और जी। अब डी और जी के लिए देखिए सिर्फ डी और जी की जोड़ी बताई गई है, लेकिन अब E is third to the right of C. अब ई जो है वो सी के राइट में थर्ड नंबर पर है, देखिए एक दो और ये तीन बराबर आ गया यहाँ पर भी ये। लेकिन डी और जी के लिए ऐसी कोई ख़ास बात नहीं बताई गई है, तो हम डी और जी को चेंज कर सकते हैं, मतलब डी और जी यहाँ पर भी आ सकता, या इस तरह से हम डी की जगह पर जी या जी की जगह पर डी भी ले सकते हैं। बस हमको दोनों को क्या करना है, बाजू में लिखना है। तो हम इनकी जगह क्या कर सकते हैं, चेंज कर सकते हैं। तो इस हिसाब से सवाल में क्या गया, कहा गया who is second to the left of A, यानी ए के अगर लेफ्ट में हम जाते हैं इस डायरेक्शन में तो डी भी आ सकता है, जी भी आ सकता है, दोनों में से कोई भी आ सकता है। वो हम पर डिपेंड करता है कि हम लोग अरेंजमेंट किस तरह से कर रहे हैं, क्योंकि ये बाकी की यहाँ से यहाँ तक के अरेंजमेंट उन लोगों ने हमको बता दी है कि किस तरह से करनी है। सिर्फ डी और जी के लिए कोई स्पेसिफाई नहीं किया है, बस इतना बताया है कि दोनों आपस में पड़ोसी हैं। तो यहाँ पर ऑप्शन में अगर डी या जी में से कोई एक दिया जाता तो हम लोग लगा सकते थे, लेकिन दोनों दे दिए गए तो यहाँ पर कैन नॉट बी डिटरमाइन आ जाएगा इसका जवाब। अब देखिए ये एनालॉगी से रिलेटेड क्वेश्चन है कि हमको क्या करना है। In the following question select the related word number from the given alternative, यानी हमको यहाँ पर को रिलेशन तलाश करना है कि जो दिया गया है जवाब उसमें क्या को रिलेशन है, उसके हिसाब से यहाँ पे हमको ब्लैंक स्पेस में भी वही देखना है। तो बर्ड एंड फ्लाई में क्या ताल्लुक है कि चिड़िया का काम है उड़ना, चिड़िया का काम क्या है उड़ना, चिड़िया क्या करती है उड़ती है। तो एयर और काइट में अब काइट जो है वो हवा में उड़ती है, लेकिन हाँ, काइट का काम एयर है क्या? नहीं। फिश का काम स्विम है क्या? जी हाँ। ट्रीज़ का काम लीव्स है क्या? जी नहीं, वो उसका पार्ट है। और इंक्रोमेंट यानी कब्जा और कब्जा करना ये भी नहीं होगा। तो यहाँ पर क्या होगा? फिश एंड स्विम, यहाँ पर ये जो ताल्लुक है सही बैठता है फिश एंड स्विम का। तो यहाँ पर क्या आ जाएगा इसका? फिश एंड स्विम इसका आ जाएगा, क्योंकि बर्ड्स का काम, चिड़िया का काम उड़ना है, उसी तरह से मछलियों का काम क्या है? तैरना है, यानी मछलियाँ पानी में रहती हैं इसलिए वो तैरती हैं और बर्ड्स जो है वो फ्लाई करते हैं। तो यहाँ पर ये ताल्लुक हमको सही लगता है, तो फिश एंड स्विमिंग का सही जवाब होगा। Benefits of a joint family are, यानी एक मुश्तरका ख़ानदान के क्या फ़वाइद, यानी जॉइंट फैमिली में रहने की वजह से क्या फ़ायदे हो सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर लाइन से देखेंगे हम लोग एक एक। फर्स्ट है यहाँ पर child can get better environment, यानी बच्चों को बेहतर माहौल मिल सकता है। जी हाँ, अगर जॉइंट फैमिली है, घर में दादा दादी है, चाचा चाची है, मतलब घर के बड़े लोग हैं, घर में उनके बच्चे हैं, तो बच्चों को जो है बेहतर माहौल मिल सकता है। बच्चे हर किसी से कुछ ना कुछ सीख सकते हैं। दादा दादी से वो लोग उनकी बातें, उनकी अच्छी अच्छी बातें सीख सकते हैं। इस तरह से घर के जितने भी मेंबर्स होंगे आपस में अगर अच्छे से रह रहे हैं मिलजुल कर, तो बच्चों को एक अच्छा माहौल मिल सकता है। ये है इसका एक फ़ायदा। Many members are there to take care in case of any problem. जी हाँ, अगर कोई मसला आ जाता है, कोई प्रॉब्लम आ जाती है, तो घर में बहुत से अफराद मौजूद होते हैं बच्चों की देखभाल करने के लिए, तो ये भी एक इसका फ़ायदा है। अगर सेपरेट फैमिली है तो वहाँ पर ये देखने को मिलता है कि अगर कुछ भी प्रॉब्लम आती है, या पेरेंट्स में से कोई भी एक अगर कुछ प्रॉब्लम में पड़ जाता है तो इसकी वजह से बच्चे मुतासर होते हैं। लेकिन अगर जॉइंट फैमिली है तो वहाँ पर फैमिली मेम्बर्स की तादाद ज़्यादा होती है जो कि बच्चों को संभाल लेते हैं, उनकी देखभाल कर लेते हैं। There are less security problem, इसमें हिफाजत के मसाइल कम हैं। यहाँ पर देखिए ये ऑप्शन में कंफ्यूज हो सकते हैं, इसमें हिफाजत के मसाइल कम है यानी हिफाजत का मसला नहीं है वहाँ पर, यानी वहाँ पर सिक्योरिटी ज़्यादा है। यहाँ पर लेस सिक्योरिटी प्रॉब्लम दिया गया है, इसको समझने की कोशिश कीजिए आप कि इसमें हिफाजत के मसाइल ज़्यादा अगर होता तो ये ऑप्शन कैंसिल हो जाता, लेकिन हिफाजत के मसाइल कम है यानी बच्चों की सिक्योरिटी का मसला जो है वो कम हो जाता है वहाँ पर, यानी सिक्योरिटी बढ़ जाती है बच्चों की। ओके, जो मसला है वो क्या हो जाता है, कम हो जाता है। इसका मतलब क्या हुआ कि बच्चों की हिफाजत जो है वो अच्छे से हो जाती है जॉइंट फैमिली के अंदर, क्योंकि वहाँ पर मेंबर्स की तादाद ज़्यादा होती है, ज़्यादा लोग होते हैं देख रेख करने के लिए। तो इसका जो आंसर आएगा ये आएगा ऑल ऑफ द अबव. तो आज के लिए इतना ही। अगली वीडियो में बाकी के क्वेश्चंस को हम लोग सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। जितनी भी बातें इस वीडियो में बताई गई है वो आप अच्छे से देखिए, खुद भी सॉल्व करने की कोशिश कीजिए बाकी के सेट्स के अंदर। इंशाअल्लाह ताला आपको बहुत ही फ़ायदा पहुँचेगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इसे दूसरों तक भी शेयर कीजिए। कमेंट में आपका सजेशन आप दे सकते हैं कि आप आगे और क्या देखना चाहते हैं। अगर आपका कोई और सजेशन है तो मुझे बताइए कमेंट के अंदर। तब तक के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है। दुआ में याद रखिए। अल्लाह हाफिज़।